प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है कटनी जिले की चिट्ठी। आलेख राकेश चतुर्वेदी, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। कटनी जिले में भी पाँच दिवसीय दीपोत्सव पर्व दीपावली परंपरागत धार्मिक उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। इस दौरान बाजारों में खरीदारों की अच्छी भीड़ उमड़ी। पूजन सामग्री सहित फूल मालाओं को लेकर लोग खरीदारी में जुटे। मां लक्ष्मी की पूजा अर्चना को लेकर लोगों ने अपने घरों को आकर्षक ढंग से सजाया। रात में शुभ मुहूर्त पर पूजा अर्चना की गई। कटनी जिले में भी इन दिनों चारों ओर विधानसभा चुनाव की गूंज है। जिले की चार विधानसभा क्षेत्र में नौ लाख नब्बे हजार पाँच सौ इक्यासी मतदाता हैं। इनमें पाँच लाख छह हजार आठ सौ उनचास पुरुष और महिला मतदाताओं की संख्या चार लाख तिरासी हजार सात सौ तीन है। जिले में एक हजार एक सौ तिरसठ मतदान केंद्र बनाए गए हैं। चारों विधानसभा क्षेत्रों में कुल सत्तावन उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। जिला प्रशासन मतदान कराने की तैयारियों में जुटा हुआ है। जिले में बुजुर्ग और 40 प्रतिशत दिव्यांगजनों का घर घर जाकर मतदान कराया गया। चुनाव कार्य में लगे कर्मचारियों के डाक पत्र का पहला चरण पूरा हो गया है। आज और कल जिले के आसपास के क्षेत्रों में चुनाव ड्यूटी पर लगाए गए कर्मचारियों के डाक मतपत्र डलवाए जाएंगे। विधानसभा चुनाव प्रचार चरम पर है। प्रत्याशी जहां घर घर JANSAMPARK कर रहे हैं, वहीं नुक्कड़ सभाओं और बड़े नेताओं की सभाओं के जरिए मतदाताओं के समक्ष अपनी बात रख रहे हैं। जिले में भी सभी मतदाताओं को क्यूआर कोड वाली मतदाता पर्ची का वितरण का काम पूरा हो गया है। कटनी जिले में मतदाताओं को जागरूक करने के लिए अभियान निरंतर जारी है। मानव श्रृंखला, रैली, संगोष्ठी, रंगोली तो कहीं मतदाता जागरूकता सेल्फी बोर्ड और फिल्म का प्रदर्शन कर मतदाताओं को मतदान के लिए प्रेरित किया जा रहा है। ग्रामीण क्षेत्रों में मतदाता जागरूकता के लिए सेल्फी प्वाइंट भी बनाए गए हैं। जिले के शहरी ग्रामीण क्षेत्रों के ऐसे मतदान केंद्र जहां गत विधानसभा चुनाव 2018 में 50 प्रतिशत से कम मतदान हुआ था, उन्हें चिन्हित कर वहां विशेष जागरूकता के प्रयास किए जा रहे हैं। कटनी में शांतिपूर्ण तरीके से मतदान संपन्न कराने के लिए आदर्श आचार संहिता लागू होने के बाद ही सुरक्षा और निगरानी बढ़ा दी गई है। पुलिस अधीक्षक अभिजीत कुमार रंजन ने जिले के जोहला और पीर बाबा चेक पोस्ट पर लगे निगरानी दल का औचक निरीक्षण किया। उन्होंने चेक पोस्ट पर तैनात अधिकारी और कर्मचारियों को गुजरने वाले हर गाड़ी की मुस्तैदी से जांच करने और अवैध और संदिग्ध परिवहन पर तत्काल कार्रवाई करने और उच्च अधिकारियों को सूचित करने के निर्देश दिए हैं। विधानसभा आम निर्वाचन के दौरान जिले में केबल चैनलों, समाचार पत्रों से प्रसारित कार्यक्रमों पर नजर रखी जा रही है। भारत निर्वाचन आयोग के निर्देश पर पेड न्यूज पर नजर रखने के लिए जिला स्तर पर कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी की अध्यक्षता में मीडिया अनुवीक्षण और प्रमाणन समिति एमसीएमसी गठित की गई है। समिति द्वारा समाचारों की नियमित समीक्षा की जा रही है और संदेहास्पद समाचारों का संज्ञान में लिया जा रहा है।
निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर चुनाव प्रचार संबंधी कार्यक्रम और क्लिपिंग इत्यादि प्रसारित करने के लिए पूर्व अनुमति लेनी होगी। इसके लिए प्रमाणित ट्रांसक्रिप्ट दो प्रति में रजिस्ट्रीकृत राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय राजनैतिक पार्टी और चुनाव लड़ने वाले प्रत्येक अभ्यर्थी को टेलीकास्ट करने से तीन दिन पहले और गैर रजिस्ट्रीकृत राष्ट्रीय और राजनैतिक दल और अन्य को सात दिन पहले एमसीएमसी प्रकोष्ठ को देनी होगी। कटनी जिले में खरीफ फसल में मुख्यतः सबसे ज्यादा रकबे में धान की खेती की जाती है, लेकिन अब धीरे धीरे दलहन और मोटे अनाज की खेती का रकबा भी बढ़ रहा है। चालू सीजन में खेतों में धान की बढ़िया फसल आई है। किसान धान की कटाई और गेहूँ की बोनी में जुट गए हैं। जिले में खाद और बीज का पर्याप्त भंडारण है। कटनी जिले में राष्ट्रीय कुष्ठ उन्मूलन कार्यक्रम के अंतर्गत जिले के शहरी और ग्रामीण क्षेत्र में कुष्ठ रोगी खोज अभियान 16 अक्टूबर से 4 नवंबर 2023 तक चलाया गया। कटनी जिले में भी मध्यप्रदेश स्थापना दिवस का आयोजन किया गया। कलेक्ट्रेट में कलेक्टर अन्वी प्रसाद ने राष्ट्रीय ध्वज फहराया। तदुपरांत राष्ट्रीय गान और सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किए गए। कटनी जिले में इकतीस अक्टूबर को सरदार वल्लभ भाई पटेल की जन्मतिथि को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया गया। जिले के सभी विभागों के कार्यालयों में राष्ट्रीय एकता दिवस के अवसर पर राष्ट्रीय एकता की शपथ दिलाई गई। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।